Alright, hey guys, I'm Chinmay from THREESTOCKS और इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं हमारा जो हमने ट्रेड लिया था कल के दिन, कहाँ एंट्री ली, कहाँ एग्जिट लिया, ये सारी चीज़ें तो करेंगे ही, और कैसे उस ट्रेड में हमने वन इज टू सेवन का risk to reward ratio capture किया, ये जो गैप अप मोमेंटम हुआ इसको कैसे कैप्चर किया, and how did we exactly book सोलह हज़ार रुपये का रिस्क लेके one lakh thirty two thousand rupees in this trade. Let's discuss that. Let's get start with the video now. So basically as always as a trader, जब आप ट्रेंड trading करते हो और, और अगर आपको बड़ा रिस्क रिवॉर्ड रेशियो चाहिए तो आपको सबसे पहली चीज़ जो चाहिए वो है कि ट्रेंड क्या है मार्केट का। ऑलराइट, और एज वी कैन सी कि on a daily time frame market यहाँ पर काफ़ी ट्रेंडिंग है एंड बुलिश है, राइट। तो डेली टाइम फ्रेम में सबसे पहले हम ट्रेड देखेंगे और ट्रेंड देखेंगे और ट्रेंड हमारा सिंपली बुलिश दिखाई दे रहा है हमको साफ साफ यहाँ पर। Alright, so at the same point in time हमारा एक डिसीजन तो बहुत ही ईजी हो जाता है कि हाँ ठीक है, हमें बुलिश साइड के ट्रेड्स लेने चाहिए, क्योंकि एक चीज़ हमेशा याद रखना, अगर बुलिश मार्केट है तो उसमें पॉसिबिलिटी जो है वो गैप अप की ज़्यादा है, और अगर बेयरिश मार्केट है तो उसमें गैप डाउन की पॉसिबिलिटी ज़्यादा होती है। ये जो लोग होते हैं जो ट्रेड करते हैं उनको हमेशा ये लगता है ना कि गैप अप गैप डाउन हो गया तो हमने पोजीशन लेके गए और ये सारी चीज़ें, राइट। तो वो जिस तरीके का मार्केट है उस पर डिपेंड करता है। अब मैं ये नहीं बोल रहा कि बुलिश मार्केट में गैप डाउन नहीं होता, होगा, है ना, हमेशा ही होगा। उसके लिए आपको रिस्क मैनेज करके चलना पड़ेगा। आप ऐसा नहीं कर सकते कि बुलिश है मार्केट तो कभी भी आपने अपनी पोजीशन को बस बुलिश पोजीशन लेके बैठे रह गए और ओवरनाइट मार्केट ऊपर खुलेगा, ऐसा नहीं होता है हमेशा। बट वही है कि अगर नीचे खुलता है उसके लिए रेडी रहना है एंड ऊपर खुलने के चांसेस थोड़े से बढ़ जाते हैं हमारे यहाँ पर। ऑलराइट, दैट बीइंग रीज़न हमने क्या किया कि चलो ठीक है, कल के दिन जब आप इंट्राडे के टाइम फ्रेम में जाओगे, which is five minutes time frame में जब हम लोग जाएंगे, तो कल क्या हुआ बेसिकली ट्रेडर्स मार्केट में कि ये जो सपोर्ट आपको दिखाई दे रहा है जिसको मार्केट ने ऑलमोस्ट यहाँ पर एक बार टेस्ट किया, फिर यहाँ पर टेस्ट किया, फिर यहाँ पर टेस्ट किया और फिर यहाँ पर टेस्ट किया, तो ऑलमोस्ट चार बार इस सपोर्ट को हम टेस्ट करते हुए आ रहे थे, है ना, this particular support I am talking about. और फिर कल वापस मार्केट खुलता है ऊपर, ऊपर खुल के नीचे आता है लाइक एनीथिंग, प्रॉफिट बुकिंग आ जाती है लाइक एनीथिंग। तो सुबह सुबह एक ट्रेड में यहाँ पर कहीं पर एंट्री करने की जब मैंने कोशिश की तो मेरा एक स्टॉप लॉस भी आ गया, क्योंकि ये भी इंपॉर्टेंट सपोर्ट था, ठीक है। उसके बाद जब वापस यहाँ पर आया और यहाँ से एक सॉर्ट ऑफ अ रिवर्सल पैटर्न बनाने की उसने कोशिश की, that is exactly where I went in and shorted forty eight thousand का put option all the way from three sixty three, है ना, थ्री सिक्सटी थ्री से हमने उसको शॉर्ट कर दिया था। If I can just show it to you guys here as well, यहाँ पर, है ना, दिस इज एग्जैक्टली वेयर। अब ऑफकोर्स जो मार्केट का चार्ट है उसका उल्टा चार्ट होता है put ऑप्शंस का। BankNIFTY अगर ऊपर जा रहा है तो put ऑप्शन का चार्ट नीचे गिरता हुआ दिखाई देगा, सिंपल सी बात है, है ना। तो कल basically this is where I entered the trade at, है ना। If you can just have a look at the prices of it, तो हमने एंट्री की थी थ्री सिक्सटी फोर के आसपास with forty point stop loss which is चार सौ चार, है ना। और आज जब मार्केट खुला हमारे फेवर में, सबसे पहली चीज़ तो ये देखो ट्रेडर्स की अगर आपको ये वहम है कि gap up and gap down जो हो रहे हैं उसमें से मैं पैसे बना रहा हूँ, ऐसा नहीं हो रहा है। बस ये है कि पिछले दो बार से I have been lucky enough, है ना। यही अगेन वही चीज़, वही वाली बात है सर कि देर आर सर्टेन मूव्स जो आप खुद से प्लान करके कैप्चर नहीं कर सकते। बस वो है कि आप इतने टाइम से मार्केट में हो, ट्रेड कर रहे हो, आप रोज़ कंसिस्टेंसी के साथ एग्जीक्यूशन कर रहे हो, तो sometimes you get lucky enough कि आपके फेवर में कोई ट्रेड आ गया, अपॉर्चुनिटी आ गई, गैप अप गैप डाउन आपके फेवर में हो गए, है ना। तो वही है कि अगर आदमी इनफ मेहनत करता है तो फिर वो लकी भी हो सकता है। आप ये मत सोचो कि पहले ही दिन से आके आप ट्रेड करना शुरू कर दोगे और आप के फेवर में मार्केट खुलने लग जाएगा एंड थिंग्स लाइक दैट, मत सोचना। राइट, तो पिछले ट्रेड में भी हमारे साथ यही हुआ था, दिस वेयर वी एंटर्ड, यहाँ तक हमने होल्ड किया, दूसरे दिन खुल के सीधा ऊपर हमारे फेवर में आ गया था। ऑलराइट, तो lot of people would be thinking कि यार गैप अप को कैसे आपने कैप्चर किया। नहीं सर, मैं मेरी पोजीशन को लेके बैठा था और गैप अप हो गया, is the thing that I would say here. Right, तो उसके बाद बेसिकली हुआ क्या, उसके बाद आज का मार्केट अगर आप देखोगे तो this is where resistance is what we were facing, है ना। यहाँ पर एक रेजिस्टेंस था, यहाँ पर एक रेजिस्टेंस था, कल भी यहाँ पर बैंक निफ्टी ने रेजिस्टेंस फेस करके अंदर जाके क्लोजिंग दे दी थी। अब क्योंकि मैंने यहाँ पर एंट्री की हुई है तो I could take my position overnight as well कि हाँ ठीक है तीस चालीस हज़ार मेरे फेवर में है ट्रेड, तो मैं इसे ओवरनाइट लेकर चला जाता हूँ। That is what I did here, है ना। उसके बाद ये वाला रेजिस्टेंस जो है ये कहीं ना कहीं मेरे दिमाग में था ही यार कि जब तक 48,000 के ऊपर नहीं जाएगा मेरा टारगेट नहीं आने वाला है। That being reason, but of course एक चीज़ हो गई कि यार मार्केट एकदम से ही गैप अप खुल गया आज विदाउट एनी न्यूज़ और एनी बिग इवेंट, और अगर हो भी तो मैं अवेयर नहीं हूँ उस चीज़ को लेके। उसके बाद व्हाट हैपेंस नेक्स्ट इज, देखो यहाँ पर this is where we have all time high in bank Nifty which is eighty one, forty eight thousand eight hundred का, सॉरी forty eight thousand two hundred का यहाँ पर। तो almost bank Nifty gap up खुलता है। अब देखो एक सिंपल सी चीज़ हमें यहाँ पर दिमाग लगाने की ज़रूरत है, ठीक है। अब हर कोई यहाँ पर यही सोचेगा कि कैसे आपने टॉप पे बुक कर कैसे कर लिया। आज का जो डे इज हाई था एग्जैक्टली मैंने वहीं बुक किया है। तो a lot of people will be thinking कि यार आपने एग्जैक्टली वहीं पर एग्जिट कैसे ले लिया। उसका सिंपल सा जवाब है सर, देखो मेरा जो टारगेट होता है मेरे प्रीमियम में वो मुझे पता है कि यार one is to six, one is to seven, eight के आसपास का टारगेट होता है, है ना। तो one is to seven point five two मिल रहा था मुझे। आई वाज लाइक कि ठीक है मेरा टारगेट हो गया, I am taking this trade, I am closing this trade basically, है ना। मुझे ऑलमोस्ट 300 पॉइंट मिल रहे थे तो मैंने क्लोज कर दिया। अब बाय इंसिडेंट, बाय कोइंसिडेंट ये हो गया कि जहां मैंने एग्जिट किया वहीं से मार्केट नीचे घुस गया, है ना। तो एक चीज़ दिमाग से निकाल दो कि कभी भी आप टॉप पे और बॉटम पे किसी भी चीज़ को खरीद के वहाँ बेच सकते हो, नहीं सर। बस वो होता है कि जैसे यहाँ पर जो मैंने ट्रेड करने की कोशिश की, यहाँ पर ट्रेड नहीं किया हमने, यहाँ पर जो हमने ट्रेड करने की कोशिश की यहाँ पर दो ऐसे लाए, तो यहाँ पर हम बॉटम को कैप्चर नहीं कर पाए, कोई बात नहीं, है ना। जब दो ऐसे लाए तो हमने क्या किया, thirty five thousand, thirty six thousand के दो एस एल दिए, ख़त्म, वहीं पे बात ख़त्म, है ना। लेकिन जब यहाँ पर कोई अपॉर्चुनिटी मिली तो हमने ट्रेड भी नहीं किया, हमने अपने आप को संभाल के रखा। लेकिन जैसे ही यहाँ पर अपॉर्चुनिटी मिली तो हमने इसको कैप्चर किया। तो ऑफकोर्स ये हमेशा नहीं होने वाला कि वी शेप रिकवरी हम हमेशा कैप्चर कर लेंगे, हमने यहाँ पर नहीं की, है ना, लेकिन यहाँ वाली कर ली। तो बस at the end of the day बात वही है सर, अगर आप गलत हो तो छोटा सा लॉस दो, निकल जाओ वहाँ से। अगर आप सही हो तो फिर बड़ा टारगेट लेके निकलने की कोशिश करो। एंड कभी भी आप बॉटम पे खरीद के टॉप पे नहीं बेच सकते। यहाँ पर बाकी बहुत सारे लोगों को लग रहा होगा कि यार यहीं खरीद के यहीं बेच दिया। नहीं सर, सिंपल से प्लान था। हमारा जो ट्रेडिंग सिस्टम है उसने हमें एंट्री दी, एंट्री दी तो क्या हुआ, अब एंटर करेंगे ही हम लोग। उसके बाद जो एग्जिट मिला वो किस बेसिस पे था, मेरा एक एग्जिट प्लान ऑलरेडी रेडी था, है ना। मार्केट अगर यहाँ से ऊपर भाग जाता और मेरा ऑप्शन सौ रुपये भी हो जाता, सॉरी ज़ीरो भी हो जाता, तो मुझे इतना फ़र्क नहीं पड़ता, मैंने पचास पे बुक कर लिया। ऑलराइट ट्रेडर्स, अब यही यही चीज़ सबसे इंपॉर्टेंट है। हम लोग क्या सोचते हैं कि एक मान लो तीन सौ रुपये पे कोई ऑप्शन है, ठीक है, तीन सौ रुपये पे ऑप्शन है, हमको ये लगता है कि भाई तीन सौ पे खरीदूंगा सीधे छः सौ पे बेचूंगा, बॉटम पे खरीद के टॉप पे बेचना चाहते हो आप लोग। That is not what is going to happen, है ना। हमको सिंपली ये प्लान करना है कि कैसे उस ऑप्शन में आप साढ़े तीन सौ पे एंटर करो और साढ़े चार सौ पाँच सौ तक निकल जाओ। और जब आप Option Selling कर रहे हो तो आपको दिख रहा होगा कि यार पाँच सौ रुपये का प्रीमियम है, है ना। तो सिर्फ ये सोचो कि सिर्फ पाँच सौ रुपये का प्रीमियम शॉर्ट किया, पाँच सौ से जैसे ही वो एक सौ बीस सौ रुपये आया, लेकिन निकल जाओ। पूरा प्रीमियम खाने जाओगे तो बहुत कुछ हो सकता है, जैसे आज हुआ। Just have a look at that. मतलब यहाँ पर अगर मैंने पचास साठ रुपये पे इस पोजीशन को क्लोज नहीं किया होता तो what would have happened is very clear and in front of you, right. अगर मैंने पचास पे इसे क्लोज नहीं किया होता तो end of the day what happened is this, है ना। सीधा मुझे चार सौ रुपये पे सी टी सी एग्जिट लेना पड़ता अगर मैं इस ट्रेड को पचास रुपये पे क्लोज नहीं करता और ये सोचता कि अभी इसमें पचास रुपये बचे। देखो सर, जो भी स्ट्रैंगल करते हैं, स्ट्रैडल्स करते हैं, वो लोग पचास रुपये छोड़ो दस बीस रुपये कमाने के लिए बैठे हैं मार्केट में, सुबह से शाम बैठे रहते हैं कि कैसे मुझे बीस पच्चीस रुपये का डीके मिल जाए यहाँ पे, है ना। और ऑन दी अदर हैंड मैं पचास रुपये ऑन द टेबल छोड़ के जा रहा हूँ। तो यहाँ पर ये मत सोचो कि मैं छोड़ के क्यों जा रहा हूँ, यहाँ पर ये सोचो कि मैं बाकी के तीन सौ पॉइंट लेकर जा रहा हूँ और बाकी की चिल्लर छोड़ के जा रहा हूँ। That is what I mean here, है ना। और अगर इस पचास रुपये को मैं होल्ड करने के लिए बैठ जाता कि यार ज़ीरो हो जाए तो बीस हज़ार रुपये और बन जाएंगे। उस चक्कर में ये जो वन पॉइंट थ्री लाख रुपीज़ बना है ये पूरा के पूरा मिस हो जाता। हाँ, एक बात ये भी सही है कि कल जब सौ रुपये आया तब मैंने बुक नहीं किया क्योंकि there was much, there was much more to make here, है ना, और मैं बीस तीस हज़ार रुपये और बना सकता था, इसलिए मैंने वहाँ बुक नहीं किया। लेकिन जब यहाँ पर आया, है ना, तो यहाँ पर हमने बुक कर लिया, क्योंकि देखो एक्सपायरी के दिन अगर ऑप्शन को ज़ीरो होने तक का वेट करोगे ना तो फंस जाओगे, और एक्सपायरी के दिन अगर ऑप्शन डबल हो चुका है और फिर भी होल्ड कर रहे हो तो भी फंस जाओगे कि एंड ऑफ द डे वो ज़ीरो ही होना है। लेकिन वोलेटिलिटी बहुत ज़्यादा होती है and you will exactly never know कि कौन सा ऑप्शन एक्चुअली ज़ीरो होने वाला है। That is the that is basically how operators जो हैं एक्सपायरी के दिन मार्केट को ऑपरेट करते हैं। और ट्रेडर्स, तो दो चीज़ें यहाँ से हमेशा ध्यान रखना, आप कभी भी बॉटम पे खरीद के टॉप पे एग्जिट नहीं लेने वाले हो। आप अपने सिस्टम के हिसाब से एग्जिट लो, उसके हिसाब से ही एंट्री लो, स्ट्रैटेजी के हिसाब से ही। And at the end of the day हो सकता है कि आपका सिस्टम ही आपको कुछ ऐसा कर दे कि बॉटम पे खरीदने के लिए अपॉर्चुनिटी दे और टॉप पे एग्जिट करवा दे। Alright, this is it for the day guys. Thank you so much for watching this particular video and I will see you in the next one. Thank you.